हाय एवरीवन, तो क्या आ गया है आपका क्लास टेंथ का रिजल्ट? और हाँ या ना, आज इस वीडियो में जानेंगे हम लोग। चलिए सुनते हैं आज की कहानी जो सुनना है आपको शिप्रा मैम की ज़बानी। सो क्या प्यारे प्यारे मेरे क्यूटीज़, मेरे क्लास इलेवेंथ के बच्चों, ठीक है, ऑलरेडी इलेवेंथ में पहुंच गए हो, तो भाई मुझे ये बताओ कि तुम्हें क्या लग रहा है कि रिजल्ट आ गया है हमारा? अगर हाँ तो भाई रिजल्ट जाओ और चेक कर लो, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं है। एक्चुअली रिजल्ट का जो टेंटेटिव अपडेट है वो ये है, हम सबको पता है और ये हम कई बार इसके बारे में बात करते हैं कि रिजल्ट जो है उसका टेंटेटिव डेट ये है कि इस नेक्स्ट वीक तक ये रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। मई का सेकेंड वीक जो है वो आपके क्लास टेंथ का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और अगर आप क्ला मतलब क्लास टेंथ वाले जो हैं वो अपना दिल थाम के बैठिए, because it is the countdown, countdown गिनना शुरू कर दीजिए, क्योंकि सेकेंड वीक में आपका रिजल्ट आना ही आना है। ये जी न्यूज़ ने हमें बताया है, ठीक है। क्लास टेंथ वालों, क्लास ट्वेल्थ वालों, दोनों आपका रिजल्ट जो CBSE 23 का रिजल्ट है वो आपको नेक्स्ट वीक में मिल जाएगा। पर सवाल सबसे बड़ा ये है कि दो हफ्ते तक क्या हम अपना सिर्फ टाइम वेस्ट करें? क्या हम सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करें? करते रहें टाइम वेस्ट, कोई समस्या ही नहीं है। पर नहीं बेटा, दो हफ्ता जो है वो भी बहुत बड़ा टाइम होता है, चौदह पंद्रह दिन का टाइम होता है। एग्जाम आपका कब ख़त्म हुआ था बच्चों? It's been a month. और अगर आप एक महीने तक सिर्फ टाइम पास कर रहे थे तो let it be, अब उसे जाने दीजिए। दो हफ्ता बहुत बड़ा टाइम होता है और आप अपना टाइम वेस्ट मत करिए। आपको पता है कि आपका पेपर कैसा गया है, ठीक है। मैं उम्मीद कर रही हूँ कि सबको पता रहता है। एक्चुअली दुनिया कुछ भी बोले पर आपके इंसान को पता होता है कि उसका पेपर कैसा गया है, तो आप सभी को पता है कि आपका पेपर कैसा गया है। और अगर आप सच में, अगर आप सच में पढ़ने के लिए बहुत सीरियस है तो आपको ये पता है कि आपको कौन सा जो है तो, अ, सब्जेक्ट लेना है। बायोलॉजी वाले बायोलॉजी लेंगे, मैथ्स वाले मैथ्स लेंगे, कॉमर्स वाले कॉमर्स लेंगे, ह्यूमैनिटीज़ वाले ह्यूमैनिटीज़ लेंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, थोड़ा सा आप लोग थॉरो करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। सिलेबस की बुक्स खरीद लीजिए, एनसीईआरटी अपडेट हो चुकी है तो सबको नई एनसीईआरटी खरीदनी है। किसी भी भैया दीदी की एनसीईआरटी आपको नहीं लेनी है कि आप उससे ले आए, उससे ले आए, उससे ले आए, उससे काम नहीं चलेगा। तो नई ये वाली एनसीईआरटी ले लीजिए आप, because उसी एनसीईआरटी से आपका काम बनने वाला है, ठीक है। दो हफ्ते हैं आपके पास, तो आप एनसीईआरटी के सिलेबस ओवरव्यू करिए, पहले के दो चैप्टर्स को भी पढ़ना शुरू करिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी एटलीस्ट सीखिए। और अगर अभी भी आप साइंस के स्टूडेंट हो, अगर आपने बैच में इनरोल नहीं किया which is सक्षम टू पॉइंट ओ, जिसमें मैम आपकी पढ़ाती है, अब आपकी जो रेगुलर क्लासेस लगना शुरू हो जाएंगी भड़ा भड़ भड़ा भड़ भड़ा भड़, तो जाइए उसमें इनरोल कर लीजिए। और अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो मैम का कोड है which is a Y five four seven. क्या है बेटा? वाई फाइव फोर सेवन, उसको इनरोल कर लीजिए और वहाँ पे जाके भी आप बहुत अच्छी अपनी तैयारी कर सकते हैं क्लास इलेवेंथ के लिए विद नीट लेवल, क्योंकि मैम जो है वो नीट लेवल का ही पढ़ाती है। नीट 2023 के एनालिसिस में आपको ये समझ में आएगा, अगर आपने विजिट नहीं किया तो नीट का चैनल जाके विजिट करिए, क्योंकि जो मैम पढ़ाती है वही एग्जाम में आता है। तो हम अगले दो साल ऐसी तैयारी करने वाले हैं कि आपकी नीट में वही क्वेश्चंस आएंगे जो आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, और बोर्ड्स तो आपका कवर हो ही जाएगा बच्चों। तो go and take the batch, that is code is Y five four seven.
नेक्स्ट वीक तक का वेट करिए, रिजल्ट आउट हो जाएगा। स्ट्रेस बिल्कुल भी मत लीजिए क्योंकि रिजल्ट आपका अच्छा आने वाला है, क्योंकि मैंने और हम सबने आपको पढ़ाया है। थैंक यू सो मच बच्चों, स्ट्रेस मत लीजिए, पर पढ़ाई शुरू कर दीजिए क्योंकि आप टाइम ऑलरेडी बहुत वेस्ट कर चुके हैं, ठीक है। तो टाइम और मत वेस्ट करिए, इट इज़ बहुत हो गया हाई टाइम यार, कितना वेस्ट करोगे यार, बहुत हो गया। अब तो मुझे ऐसा लगता है कि सब हटाओ यार, थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करो ताकि थोड़ी आदत बने, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आएगा वैसे पेस बहुत हो जाएगा और आप उसे संभाल नहीं पाएंगे। And class eleven it is totally different from the class ten. तो ये चीज़ आपको समझनी है कि क्लास इलेवन जो है तो तुरंत तुरंत इतना ज़्यादा थ्री सिक्सटी टर्न ले लेगा कि आपको समझ में नहीं आएगा। थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करो, थोड़ा किया करो, एक एक घंटे बैठा करो, तभी बनेगा इलेवेंथ में, नहीं तो काम नहीं बनेगा। This is it, next week तक मैं और आप दोनों इंतजार करते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। थैंक यू सो मच बच्चों, take care, bye bye from the Shipra ma'am.